Brij's Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं फ्रेंच फ्राइज़ की recipe शेयर करने वाली हूँ और ये फ्रेंच फ्राइज़ सभी को बहुत ही पसंद आते हैं और अक्सर हम फ्रेंच फ्राइज़ खाने के लिए बाहर जाते हैं, लेकिन मार्केट जैसा क्रिस्पी और tasty फ्रेंच फ्राई घर में बनाए जाए तो उसकी बात ही कुछ और है। और हम फ्रेंच फ्राइज़ को घर में भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंच फ्राइज़ बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंच फ्राइज़ के लिए हम पाँच आलू ले लिए हैं और आलू हम बड़े आकार का लेंगे। आलू के छिलके हम पहले निकाल लेंगे पीलर से। फ्रेंच फ्राइज के लिए हमें लंबे लंबे आलू लेने हैं या बड़े आलू लेने हैं और इसके छिलके निकाल कर हम तुरंत पानी में डाल देंगे, बाहर नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। अब हम आलू को काट लेंगे लंबे लंबे, तो आगे और पीछे से आलू का कुछ हिस्सा निकाल देते हैं इसको बराबर करने के लिए। उसके बाद इसको हम राउंड राउंड काट लेंगे। उसके बाद पतले पतले काट लेंगे फिंगर की तरह। इस तरह से आलू कट गए हैं। अब हम इसको पानी में डाल देंगे। फ्रेंच फ्राइज़ के लिए मशीन भी आता है, उसी से हम आलू काटते हैं तो जल्दी बन जाता है, जल्दी कट जाता है और एक शेप का आलू कटता है, लेकिन मैं इसे चाकू से काट रही हूँ। और आलू में जो भी वेस्ट निकलेगा उसको हम फेंकेंगे नहीं, हम उसको सब्जी में इस्तेमाल कर लेंगे। इस तरह से हम आलू को काट लेंगे फिंगर की तरह और इसको पानी में डाल देंगे और एक बार पानी से इसको हम धो लेंगे। उसके बाद इसको हम बॉईल करेंगे। गैस ऑन करेंगे और एक बर्तन में पानी डाल देंगे। पानी जब बॉईल हो जाए तो आधा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे। उसके बाद कटे हुए आलू को हम डाल देंगे और इसको थोड़ा मिला लेंगे और इसको ढक देंगे। जब तक बॉईल ना आ जाए तब तक इसको हम पकाएंगे। इसको ढक देते हैं। अब पानी में उबाल आ गया है। एक उबाल आ जाए, दो उबाल आ जाए, तब हम आलू को निकाल लेंगे। तो एक बार आलू को हम चेक कर लेते हैं आलू पका कि नहीं। तो इस तरह से थोड़ा सा आलू कटने लगा है, दबने लगा है। ज़्यादा आलू को नहीं पकाना है। गैस ऑफ कर देते हैं और पानी से आलू को निकाल लेते हैं। एक छन्नी में हम आलू को निकाल लेंगे, इसके एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। अब एक कपड़ा लेंगे कॉटन का और उसमें आलू को डाल देंगे और इस तरह से आलू का जो पानी है उसको हम सुखा लेंगे या फैन के नीचे भी थोड़ी देर रख देंगे तो ये आलू का पानी सूख जाएगा, या किचन टॉवल में भी हम इसको निकाल के सुखा सकते हैं। और इसको एक बर्तन में रखकर फ्रीजर में रख देंगे डेढ़ डेढ़ घंटे के लिए। फ्रीजर में डेढ़ घंटे के बाद आलू एक दूसरे से चिपक गया है। हमें ऐसा ही आलू चाहिए फ्राई करने के लिए। इस पे आइस का कोटिंग आ गया है तो हमें ऐसा ही आलू चाहिए। अब हम आलू को अलग कर लेते हैं, एक दूसरे से चिपक गया है तो इसको अलग कर लेंगे। अब हम इसको फ्राई करेंगे। गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें रिफाइंड तेल डालेंगे। तेल जब अच्छा से गर्म हो जाए तब हम फ्रेंच फ्राइज़ को डाल देंगे। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए और आलू को हम डाल देंगे और इसको हम हाफ फ्राई करेंगे।
दो मिनट में ये हाफ़ फ्राई हो जाएगा, क्योंकि गैस का फ्लेम तेज़ है तो ये हाफ़ फ्राई होने में दो मिनट लगेगा। तो इसको हम निकाल लेंगे एक बर्तन में और इसी तरह सभी फ्रेंच फ्राई को हम फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम लो नहीं करेंगे, नहीं तो ये अच्छा नहीं बनेगा, इसको हाई फ्लेम में ही रखना है। तो अब हम बर्तन में निकाल ले रहे हैं सभी फ्रेंच फ्राइज़ को और इस तरह से सभी फ्रेंच फ्राई हाफ फ्राई हो गया है। इसको हम रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देते हैं। जब ये फ्रेंच फ्राई ठंडा हो जाए तब इसको हम डबल फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से अब ये ठंडा हो चुका है, 20 से 25 मिनट लग जाता है ठंडा होने पे। अब हम इसको फिर से फ्राई कर लेंगे। अब उसी तेल को हम फिर से दोबारा गरम करेंगे और हाफ फ्राई किया हुआ आलू को हम ऑयल में डाल देंगे और बराबर इसको चलाते रहेंगे। और लाइट ब्राउन होने के बाद इसको निकाल लेंगे। इस तरह से क्रिस्पी हो गया है और लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम फ्रेंच फ्राई को तेल से निकाल लेंगे। एक छन्नी में निकालेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। ऐसे ही हम सारे फ्रेंच फ्राई को लाइट ब्राउन होने तक, क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। इसको दो बार फ्राई करने से ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है, इसलिए हम इसको दो बार फ्राई करते हैं। तो इस तरह से कितना अच्छा सुन सकते हैं, इतना अच्छा क्रिस्पी फ्राई हुआ है ये। अब सारे फ्रेंच फ्राई फ्राई हो गए हैं। अब हम एक बाउल लेंगे और इसमें मसाले डालेंगे। तो आधा छोटा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच काला नमक डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच इसमें चाट मसाला डालेंगे, आधा छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे इसे मिक्स करेंगे। चाहे तो इसमें हम पेरी पेरी का मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से सभी को मिलाकर मसाले को अब हम इसको सर्व करेंगे। और घर में इतना आसान है बनाना, थोड़ा टाइम लगता है लेकिन घर का बना हुआ का बात ही कुछ और है। और मैं इसे टोमेटो सॉस और चीज़ी डिप के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहे तो किसी भी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंच फ्राइज़ की recipe आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, कैसी लगी अपनी एक्सपीरियंस मुझसे शेयर कीजिए। और फ्रेंच फ्राइज़ की वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और मेरी ऐसे आने वाली recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.